भारित और दुनिया का इतिहास गौरब पूर रहा है, कुस तारीके इन्हें महत्पूर बना देती हैं। चल ये जानते हैं 30 मार्च की प्रमुगटनाएं कौन सी हैं। 30 मार्च 1664, गुरु हर कृष्ण 10 सिक गुरु में से 8 में। पांच वष्ण के आयू में अपने पिता गुरु हर राय के बाद सिक धर में सबसे कम उम्र के गुरु बने। 1699, गुरु गोबिन सिंग पंजाब के आननपूर साहिब में खालसा के स्थापना करते हैं। 1842, अमेरिकी चुके सर्क ग्रॉफर्ड लॉंग सर्जिकल प्रक्रिया में अनेस्थेटिक के रूप में डाइथाईल इथर का उप्योग करने वाले पहली वेक्ती बने। 1853, नीदे लैंड के प्रसिट चत्रकारों में से एक विंसेंड वैंगो का जन्व हुआ। 1861, सर विलियम क्रुक्स ने थालियम तत्व की अपनी खोच की घोशना की। 1867, अमेरिका ने अलास्का को रूस से 70 लाग डॉलर में खरीदा। 1899, भारत पाकिस्तान विभाजन की रेखा तयार करने वाले साइरिल रैड क्लिफ का जन्व हुआ। 1908, देविका रानी चौधरी भार्टी फिल्मों की एक अभिनेत्री फे 340 के दश्रक के दुरान सक्री थी। वो इसे दिन पैदा हुई। 1919, महत्मा गांदी ने रोलेट एक्ट के विरोध की खोशना की। 1969, राजिस्थान राजी के स्थापना हुई और जैपुर को उसकी रास्थानी बनाए गया। 1969, तिबबती विद्रो की शुरवात में दलाई लामा और उनके अनुचर आज के दिन अपनी जान बचा कर तिबबत से भाग कर भारत आ गए। 1981, अभिनेत्री जोडी फोस्टर को प्रभावित करने की कोशिश में जुनुनी प्रशनसक जौन हिंकली जूनियर ने अमेरिकी राश्टपती रोनाल्ड रीगन और तीन अन्य लोकों को वाशिंग्टन डीसी में हिल्टन होटेल के बाहर गोली मार कर खायल कर दिया। 1982, नासक अंतरिक्ष्यान कोलंबिया स्टी एस थ्री मिशन पूरा कर प्रिद्वी पर लोटाया। 1992, सतिजीत रे को समानार्थ ओसकर पुरसकार से समानित क्या गया। 1998, च्वींग के उतरी भाग शेडोंग में एक भेड की हड़ी पर उकेरी गई लगबग 3000 साल पुरानी शब्दावलियां मिली। 2002, आनन्द बक्ष्य एक लोग प्रिय भारतिय कवी और गीतकार। उन्हें सर्वश्वेश्ट गीतकार के लिए चार बार फिल्म फेर पुरसकार मिला। इस दिन उनकी मृत्य हो गई। 2006, मनुह श्याम जोशी एक भारतिय हिंदी लेखक पत्रकार पठकता लेखक। उन्हें भारति टेलविजन के पहले सोप उपेरा, हम लोग और उनकी शुडवाती हिट बुनियात के लेखक के रूप में जाना जाता है। 2009, 12 बंदूग धारियों ने लाहोर पाकिस्तान में मनवान पुलिस प्रसिक्शन स्कूल पर हमला किया। और स्रक्षा बल उद्वारा इसे फिर से लेने से पहले कई घंटों तक रोके रखा। 2013, उतर पशिम अफ्रिका 7,325 मुरकों में पाए जाने वाला एक हरा उलका पिंड पारा ग्रेपर उत्पन हो सकता है। अगर विज्ञानिक सही है तो ये पारा पहला ग्यात उलका पिंड होगा। 2014, फ्रोजर जो आसकर विजेता फिल्म थी, ने सब्दाहंत में टॉई स्टोरी 3 को पचार कर इत्यास में सबसे ज़्यादा कमाई करे वाली अनिमेटेट फिल्म बन गई।